हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम जगदीप है और इस वीडियो सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस की। पिछले कुछ वीडियोस से हम प्रॉपर्टीज़ ऑफ इंडिफरेंस कर्व्स के बारे में डिस्कशंस कर रहे हैं और आज के वीडियो में हम fifth property of indifference curve के बारे में चर्चा करेंगे। ठीक बच्चों, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि इस सीरीज़ के ख़त्म होते ही मैं और notes रिलीज़ करूँगी और वो सारी चीज़ें आप बिल्कुल भी मिस करना नहीं चाहोगे। ठीक, जिन बच्चों के लिए यूट्यूब पे पढ़ना डिफ़िकल्ट है और इतने लंबे वीडियोस वो नहीं देख पाते हैं, तो मेरा INSTAGRAM चैनल भी है, आप वहाँ पर भी जा कर के स्टडी कर सकते हैं। वहाँ पे रील्स हैं जो काफ़ी शॉर्ट ड्यूरेशंस की होती हैं एंड आपके लिए ज़रा अंडरस्टैंड करना, समझना आसान हो जाएगा। ठीक, तो बच्चों बढ़ते हैं लेक्चर में। तो जैसा कि मैंने बताया कि हम आज की इस वीडियो लेक्चर में fifth property of indifference curve के बारे में बात कर रहे हैं। तो फिफ्थ प्रॉपर्टी क्या है? फिफ्थ प्रॉपर्टी ये कहती है कि भाई indifference curve जो है वो कभी भी किसी भी एक्सिस को टच नहीं करेगा। ठीक है, क्यों नहीं करेगा उसके डिटेल्स अब हम देखते हैं। हमारे पास ये डायग्राम है जहाँ पे वाई एक्सिस पे चॉकलेट्स हैं, एक्स एक्सिस पे पिज़्ज़ा स्लाइसेस हैं। ये हमारे एग्जाम्पल्स पूरी सीरीज़ में यही रहे हैं, तो हम इन्हीं एग्जाम्पल्स के साथ में आगे चलेंगे। ठीक, अब इस डायग्राम में आपको तीन इंडिफरेंस कर्व्स दिख रहे होंगे। एक ये हरा वाला इंडिफरेंस कर्व वन, एक ये पिंक वाला इंडिफरेंस कर्व टू और ये ब्लू वाला इंडिफरेंस कर्व थ्री। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने तीन तीन इंडिफरेंस कर्व्स क्यों बना रखे हैं, है ना। तो अब देख लेते हैं कि इंडिफरेंस कर्व्स यहाँ पे क्यों बने हैं। तो मान लो हमारे पास इंडिफरेंस कर्व वन पे पॉइंट ए है, इंडिफरेंस कर्व टू पे पॉइंट बी है और इंडिफरेंस कर्व थ्री पर हमारे पास पॉइंट डी है। अब पॉइंट ए पर हमारे पास पिज़्ज़ा स्लाइसेस तो इतने सारे हैं, है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक, बट चॉकलेट्स हमारे पास कुछ नहीं है, ज़ीरो है। मान लो हमारे पास पॉइंट ए पर टेन पिज़्ज़ा स्लाइसेस हैं। ठीक है, सो पॉइंट ए पर हमारी कॉम्बिनेशन क्या बन रही है, chocolates zero but pizza slices ten, है ना। उसी तरह से हमारा पॉइंट बी है, मान लो पॉइंट बी पे अब हमारे पास टेन चॉकलेट्स हैं, सो पॉइंट बी पे चॉकलेट्स तो टेन है बट पिज़्ज़ा स्लाइसेस कुछ नहीं है, यानी कि पिज़्ज़ा स्लाइसेस ज़ीरो। और अब हम आते हैं पॉइंट डी पे। सो पॉइंट डी पे मान लो ये इतने सारे हमारे पास चॉकलेट्स हैं, मान लो ये लगभग बीच बीच में ही है, तो इसको हम फाइव कर लेते हैं, और ये भी ये एकदम बीच में नहीं है तो इसे हम लगभग एट कर लेते हैं। सो पॉइंट डी पर हमारे पास पांच चॉकलेट्स हैं और आठ पिज़्ज़ा स्लाइसेस हैं। अब इन तीनों पॉइंट्स में से वैलिड पॉइंट कौन सा है, क्या आप गेस कर सकते हैं? थोड़ी हेल्प मैं कर देती हूँ। इंडिफरेंस कर्व्स की डेफिनेशन क्या थी? क्या बता रहा था डेफिनेशन? डेफिनेशन बता रहा था कि भाई indifference curve क्या है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। ठीक है, कुछ याद आया किस चीज़ की? वेरियस कॉम्बिनेशंस। किसके कॉम्बिनेशंस? ऑफ टू कमोडिटीज, है ना। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किसकी? Various combination of two commodities that yield same level of satisfaction, है ना। अब हम इन पॉइंट्स को देखते हैं। सो पॉइंट ए पर, सो पॉइंट ए पे पॉइंट ए पे क्या हो रहा है? चॉकलेट्स की कॉम्बिनेशन तो बिल्कुल ही नहीं है, बंदा चॉकलेट खा ही नहीं रहा है ना, जबकि पिज़्ज़ा स्लाइसेस वो टेन कंज्यूम कर रहा है। तो इस केस में कितने कॉम्बिन कितने कमोडिटीज़ इस इंडिविजुअल ने या इस कंज्यूमर ने कंज्यूम किए हैं? पॉइंट ए पर उसने सिर्फ एक ही कमोडिटी कंज्यूम की है, है ना। उसी तरह से अब हम पॉइंट बी देख लेते हैं। पॉइंट बी पे भी इस बंदे ने दस तो चॉकलेट्स कंज्यूम किए हैं, बट पिज़्ज़ा स्लाइसेस बिल्कुल ही नहीं है। सो पॉइंट, यहाँ पे मैं ए लिखना भूल गई, पॉइंट ए पे, तो पॉइंट बी पे भी वो सिर्फ एक ही कमोडिटी कंज्यूम कर रहा है। तो ये जो एक कमोडिटी कंज्यूम हो रही है, क्या ये इस डेफिनेशन के हिसाब से सही बैठती है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि हमारी अजम्पशंस, हमारी वेरी डेफिनेशन, हमारी जो डेफिनेशन indifference curve की वही इंडिकेट कर रही है कि भाई कंज्यूमर ने दो कमोडिटीज़ कंज्यूम करने हैं, पर पॉइंट ए और पॉइंट बी पे वो केवल एक ही कमोडिटी कंज्यूम कर रहा है, दूसरी कमोडिटी की कंजम्पशन बिल्कुल ज़ीरो है। अब ये ज़ीरो है तो क्या फ़र्क पड़ता है? बहुत सारे बच्चे ऐसा सोच रहे होंगे, थोड़ा और एनालाइज कर लेते हैं। मान लो हम पॉइंट ए की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, पॉइंट ए की तरफ हम चल रहे हैं, तो यहाँ पे कंज्यूमर इतने सारे गुड्स कंज्यूम करेगा तब जा कर के ये पॉइंट एट पर आएगा या एट पिज़्ज़ा स्लाइस पे आएगा, है ना। जब वो फर्स्ट पिज़्ज़ा स्लाइस कंज्यूम करता है तो उसकी मार्जिनल यूटिलिटी इंक्रीज़ होती है। जब वो सेकंड कंज्यूम करता है तो उसकी मार्जिनल यूटिलिटी फर्दर इंक्रीज़ होगी। जब वो थर्ड कंज्यूम करेगा तब उसकी मार्जिनल यूटिलिटी फर्दर इंक्रीज़ होगी। पर indifference curve की जो बेस है वो है मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन, वो भी डिमिनिशिंग होनी चाहिए, है ना। पर यहाँ तो डिमिनिश वाला सिस्टम ही नहीं है, यहाँ तो सब बढ़ ही रहा है।
ये डिमिनिशिंग क्यों नहीं हो रही है? क्योंकि कंज्यूमर सिर्फ एक ही कमोडिटी कंज्यूम कर रहा है यहाँ पर, जो कि है पिज़्ज़ा स्लाइसेस, है ना। एंड जैसे जैसे वो पिज़्ज़ा स्लाइस की कंजम्पशन बढ़ाता है या उसकी जो यूनिट्स कंज्यूम कर रहा है उसकी यूटिलिटी भी इंक्रीज़ होती जा रही है। यूटिलिटी कम करने के लिए हमारे पास कुछ नहीं है। जब हम indifference curve analysis की बात करते हैं तो जैसे जैसे कंज्यूमर एक कमोडिटी की यूटिलिटी इंक्रीज़ कर रहा है या उसकी कंजम्पशन इंक्रीज़ कर रहा है, तो लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन सेम रखने के लिए दूसरी कमोडिटी की, अगर पिज़्ज़ा की इंक्रीज़ कर रहा है तो चॉकलेट्स की कंजम्पशन उसे कम करनी ही होगी, तब जाके उसकी सेटिस्फैक्शन लेवल जो है वो कांस्टेंट रहेगी या सेम रहेगी। बट पॉइंट ए और पॉइंट बी पे ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, क्योंकि दूसरी कमोडिटी तो कंज्यूम हो ही नहीं रही, तो वो क्या कम करेगा। इसी तरह से पॉइंट डी पे अब वो दोनों कमोडिटीज़ कंज्यूम कर रहा है, वो पांच चॉकलेट्स कंज्यूम कर रहा है और लगभग आठ पिज़्ज़ा स्लाइसेस कंज्यूम कर रहा है, है ना। तो यहाँ पे अगर वो पिज़्ज़ा स्लाइस की कंजम्पशन बढ़ाता है, है ना, बढ़ा ले पिज़्ज़ा स्लाइस की कंजम्पशन, तो अब अगर मान लो उसने पिज़्ज़ा स्लाइसेस की कंजम्पशन बढ़ा ली और वो इस पॉइंट पर आ गया है लगभग पॉइंट ई पे, तो पॉइंट ई पर आने के बाद अगर हम थोड़ा सा देखें ध्यान से तो चॉकलेट्स की कंजम्पशन कम हो गई और पिज़्ज़ा स्लाइसेस की बढ़ गई। ये जो पॉइंट है ये वैलिड प्रूव होता है एज पर डेफिनेशन किसकी, इंडिफरेंस कर्व्स की। पर पॉइंट ए और पॉइंट बी इस डेफिनेशन के हिसाब से एडजस्ट नहीं होते, इसीलिए indifference curve कभी भी किसी भी एक्सिस को टच नहीं करेगी, क्योंकि indifference curve analysis को एप्लीकेबल होने के लिए ये मैंडेटरी है कि कंज्यूमर हर समय दो कमोडिटीज़ ही कंज्यूम करे। बट जब indifference curve किसी भी एक्सिस को टच करती है तो उस पॉइंट पे दूसरा कमोडिटी कंजम्पशन बिल्कुल ही ज़ीरो होता है। जैसे कि पॉइंट बी में पिज़्ज़ा स्लाइसेस ज़ीरो पे हैं और पॉइंट ए पे चॉकलेट्स ज़ीरो पे हैं। तो ये जो सिस्टम है ये वॉयलेट करता है इंडिफरेंस कर्व्स की डेफिनेशन को और उसके अजम्पशंस को। इसीलिए इंडिफरेंस कर्व्स कभी भी किसी भी एक्सिस को टच नहीं करेंगे। ठीक, I hope बच्चों आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगली प्रॉपर्टी के साथ। Bye now, take care.